जैसे कि गाइज आप सभी का एक क्वेश्चन आ रहा था कि क्या इस बात में सच्चाई है कि कुछ ऐसी महिलाएं होती है जिनको एक महीने के अंदर दो बार चांसेस मिलता है प्रेग्नेंट होने का, क्या ये बात सच है? बिल्कुल गाइज, ये बात पूरी तरीके से सच है, इसे साइंस ने भी इस चीज़ को माना है। सो गाइज, यहाँ इस वीडियो में हम उन महिलाओं के लक्षण के ऊपर बात करेंगे, वो कौन सी ऐसी महिलाएं हैं। जस्ट आपके पीरियड साइकिल के बारे में बात किया जाएगा यहाँ। अगर आपका पीरियड साइकिल डेफिनेटली मैच करता है तो कंफर्म आप भी महीने में दो बार चांसेस मिलती है pregnancy रुकने की। तो चलिए गाइज, इसी बात पे डिटेल्स जानकारी के लिए, कुछ नई जानकारी के लिए और सीक्रेट जानकारी के लिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं SAHELI CLUB। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर, आप वीडियो को लाइक कीजिएगा। यहाँ पे गाइज हम बात करते हैं जो pregnancy रुकने की बात होती है, इसके लिए सबसे पहले हमें अपना पीरियड साइकिल पता होना चाहिए। ओवरऑल हमें पता है दो तरह के पीरियड साइकिल होते हैं, एक रेगुलर पीरियड साइकिल 28 दिन या 30 दिन का, एक होता है इरेगुलर पीरियड साइकिल, यानी कि वो कुछ भी हो सकता है, वो शॉर्ट साइकिल हो सकता है, वो लॉन्ग साइकिल हो सकता है। शॉर्ट साइकिल क्या होता है, यानी कि आप लोगों ने कहीं ऐसा सुना होगा कि कोई कोई महिला जो है वो एक महीने में उनको दो बार periods आता है। तो महीने में इतना जल्दी जल्दी periods आना, शॉर्ट साइकिल होना, हर 15-20 दिन पे उनको periods आ रहा है या 22 दिन पे आ रहा है, तो वैसी महिलाएं डेफिनेटली गाइज एक महीने में उनको दो बार चांसेस मिलती है, क्योंकि एक महीने के अंदर 30 से 32 दिन के अंदर दो बार उनका ओवल्यूशन हो जाता है। कैसे? एक्चुअली ये है कि 4 या 5 दिन तक जब periods रहता है उसके एक दिन बाद ही उनका ओवल्यूशन स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि हर 20 दिन बाद या 22 दिन बाद उनको periods आने हैं। इसी केस में क्या होता है कि बच्चेदानी का मुंह दो बार ओपन होना स्टार्ट होता है। लेकिन वही महिलाएं जिनका 30 दिन 28 दिन का पीरियड साइकिल रेगुलर है, उनके साथ ये चीज़ें फिट नहीं बैठेंगी, वो महीने में सिर्फ एक बार ही उनके बच्चेदानी का मुंह खुलेगा। और अगर जिनका लॉन्ग पीरियड साइकिल है, 40 दिन है, 45 दिन है, उनके साथ भी सेम सिचुएशन है, उनके साथ भी वही होगा कि एक बार महीने में एक बार ही ओवल्यूशन होगा। लेकिन 20-22 दिन पे, हर 20-22 दिन पे जिनको periods आ रहा है उनको दो बार डेफिनेटली चांसेस मिलती है। इन दोनों बार में से वो कभी भी ट्राई कर सकती हैं, कभी भी मोस्ट फर्टाइल डेज को जानकर उस दिन वो डेवलप कर सकती हैं, जिनकी उनकी जिस कारण उनकी जो pregnancy होगी वो बहुत आसानी से रुक जाएगी। गाइज यहाँ जाने से पहले एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि ओवल्यूशन कब से स्टार्ट हुआ, इसे जानने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप मार्केट से ओवल्यूशन किट लो।
लक्षण के थ्रू भी बहुत सारी बातें पता चलती हैं। चैनल पे ढेरों सारे वीडियोस हैं जिसे आप देखकर आसानी से अंदाज़ा लगा सकती हैं। और साथ ही साथ अगर बोले तो चेंजेस के तौर पे आप में थकान होना, थोड़ा सा चिड़चिड़ापन होना, इस तरह की चीज़ें होना, या फिर आपके खुद के बॉडी टेम्परेचर में ज़्यादा बढ़ावत, मतलब कि बॉडी का टेम्परेचर हाई हो जाता है, इस तरह की कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, लेकिन हम उन्हें नोटिस कर सकते हैं। और अगर बात करें म्यूकस की, तो आपका जो म्यूकस है वो आ, कह सकते हैं कि थ्रेड के जैसे बनने लगता है। ये भी एक इंडिकेशन होता है आपके ओवोल्यूशन का। गाइज आई थिंक सारे डाउट को क्लियर किया गया, आपको सारी चीज़ें अब पता चल चुकी है। अगर आपका शॉर्ट साइकिल है तो डेफिनेटली दो चांसेस आपको भी मिल रही है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।